नमस्कार, देश हिंदवी स्वराज की साढ़े तीन सौवीं सालगिरह मना चुका है और सौभाग्य से हम शिवाजी महाराज द्वारा स्थापित हिंदवी स्वराज की साढ़े तीन सौवीं सालगिरह से तीन सौ इक्यावनवीं सालगिरह में प्रवेश कर चुके हैं। आज हमारे साथ हैं श्री शिवाजी रायगढ़ स्मारक मंडल के कार्यवाह माननीय सुधीर थोराट जी। सुधीर थोराट जी का दिल्ली आगमन आठ पुस्तकों के विमोचन के अवसर पर हुआ और इस अवसर पर हमें उनके साथ बातचीत करने का मौका मिला। सुधीर जी, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
सुधीर जी, श्री शिवाजी रायगढ़ स्मारक मंडल की स्थापना का उद्देश्य क्या है और ये कब किया गया?
श्री शिवाजी रायगढ़ स्मारक मंडल लोकमान्य तिलक द्वारा स्थापित संस्था है। जैसे कि हम सबको पता है कि स्वराज्य की मूवमेंट जो चल रही थी अभियान, उसमें लोकमान्य तिलक जी का बहुत बड़ा योगदान था। स्वराज्य की ये जो मूवमेंट चल रही थी, उसमें लोगों को जोड़ने के लिए उन्होंने बहुत सारे उपक्रम योजनाएँ बनाई थी। जैसे कि उन्होंने शिवाजी महाराज की जयंती समारोह का आयोजन सार्वजनिक तौर पर करना शुरू किया। जैसे उन्होंने ये जो गणेशोत्सव, गणेश जी का उत्सव महाराष्ट्र में होता है, उसको सार्वजनिक तौर पर करना शुरू कर दिया। लोग ये मूवमेंट में आ जाए इसलिए। उसी तरह उन्होंने रायगढ़ किले पर जो छत्रपति शिवाजी महाराज की समाधि थी, वो एकदम छोटी सी थी और बहुत ही ख़राब अवस्था में थी। उसका जीर्णोद्धार करने के लिए उन्होंने पहले सोचा और उसी के लिए उन्होंने एक संस्था स्थापित की। उसी संस्था का नाम श्री शिवाजी रायगढ़ स्मारक मंडल है। थोड़ी सी इसकी मैं बैकग्राउंड आपको बता देता हूँ। लगभग 1885 की बात है, मतलब आज से लगभग 140 साल पहले की बात है। एक ब्रिटिश ऑफिसर था जो रायगढ़ किले पर गया था। जब अंग्रेज़ों ने 1818 में मराठा साम्राज्य पूरी तरह से समाप्त कर दिया और अपना कब्जा जमाया है हिंदुस्तान पर, उसके बाद उन्होंने काम किया था कि सभी किलों पर जाने के लिए पाबंदी लगाई थी। किलों की तरफ जाने वाले रास्ते उन्होंने वहाँ के पेड़ काट कर बंद कर दिए थे। बहुत सारे नियम ऐसे बनाए थे कि कोई भी व्यक्ति अगर किले पर जाएगा तो उसको अटक कर देंगे, अरेस्ट कर देंगे। इसी कारण कोई भी व्यक्ति किले पर नहीं जा रहा जा रहा था, जा सकता था। तो 1818 से लेकर अठारह तक, 1883 तक कोई भी व्यक्ति किले पर गया नहीं। जेम्स डगलस करके एक ब्रिटिश ऑफिसर था, जो ब्रिटिश होने के कारण उसने परमिशन कहीं से भी प्राप्त कर ली ब्रिटिशों से ही, और वो रायगढ़ किले पर गया। उन्होंने वहाँ की जो दुरावस्था है, वहाँ की जो अनेक वास्तु वहाँ पर है, उनकी जो स्थिति होती वो बहुत ख़राब थी। उसका वर्णन उसने अपने बुक ऑफ बॉम्बे इस पुस्तक में लिखा है। उसमें एक सेपरेट चैप्टर, चैप्टर रायगढ़ किले पर ही है। उसमें उसने ये सब लिखा, ये लोकमान्य तिलक जी ने देखा। तो 1885 में उन्होंने पुणे में एक सभा बुलाई। उस सभा में बहुत सारे उस समय के जो महत्वपूर्ण व्यक्तियाँ सार्वजनिक जीवन में काम करती थी, वो ऐसी बहुत सारी हस्तियाँ उसमें उपस्थित थी। सबने मिलके सब संकल्प किया कि हम शिवाजी महाराज की समाधि जो है उसको उचित स्थान देंगे और उसका जीर्णोद्धार कर देंगे।
जीर्णोद्धार करेंगे।
लेकिन लोकमान्य तिलक जी की ये जो स्वराज्य के लिए मूवमेंट चल रही थी, उसमें हमेशा किसी ना किसी कारण उनको जेल में जाना पड़ता था। तो जैसे वो जेल में जाते थे वो मूवमेंट का थोड़ा नुकसान होता था। तो इसमें लगभग 10 साल गए। 1895 में लोकमान्य जी ने फिर से इस मूवमेंट को पकड़ लिया और 1895 में उन्होंने 30 मई 1895 को पुणे में और एक सभा, विशाल सभा आयोजित की। उसमें उन्होंने संकल्प किया कि हम रायगढ़ की जो शिवाजी महाराज का समाधि का जो स्थान है उस वो समाधि का हम जीर्णोद्धार करेंगे। इसलिए उन्होंने एक संस्था की निर्मित की। उसी संस्था का नाम है श्री शिवाजी रायगढ़ स्मारक मंडल। आगे चलकर इसी मंडल ने 30 साल से ब्रिटिशों से संघर्ष करके, मतलब 1895 में ये तो मंडल की संस्था की स्थापना हो गई थी, तो 1925 में अंग्रेज़ों ने परमिशन दे दी समाधि का जीर्णोद्धार करने के लिए। लेकिन तब तक हर साल शिवाजी महाराज की जो पुण्यतिथि है, उनका निधन जिस दिन हुआ, उसका, उस समारोह का आयोजन मंडल करता रहा। उसके लिए भी ब्रिटिशों से परमिशन नहीं मिल रही थी, तो लोकमान्य जी ने उनके साथ संघर्ष करके वो परमिशन ले ली और 1896 से हर साल शिवाजी महाराज के पुण्यतिथि समारोह का आयोजन होने लगा। बाद में 1925 में ऑफिशियल परमिशन अंग्रेज़ों से मिल गई, तब तब लोकमान्य तिलक जी का भी निधन हो चुका था। लेकिन उनके जो सहकारी थे उन्होंने इस मूवमेंट को कंटिन्यू किया और 1925 में परमिशन मिलने के बाद आज जो रायगढ़ किले पर हमें समाधि दिख रही है वो इसी मंडल ने लोगों के सहभाग से, मतलब लोगों से निधि चंदा इकट्ठा करके, लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा कम हो रहा था, तो कुछ गवर्नमेंट में उस समय के अंग्रेज़ गवर्नमेंट ने वो जो वहाँ का ज़िला था, उस समय उस ज़िले का नाम कुलाबा था, तो कुलाबा ज़िले के जो उसका पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट रहता है, उन्होंने उसके लिए कोई अलग सा थोड़ा सा जो कम पड़ रहा था वो चंदा दिया और उसी के कारण ये समाधि का जीर्णोद्धार हो गया। तो ये लोकमान्य तिलक द्वारा स्थापित 1895 की संस्था है।
सुधीर जी, किले का जीर्णोद्धार तो लोकमान्य तिलक जी के समय में हो गया था, लेकिन उसके बाद आपकी संस्था ने, मंडल ने किले के लिए और क्या-क्या कार्य किए जो लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बने?
जैसे कि मैंने कहा नाइन 1925 में ये समाधि का जीर्णोद्धार तो हुआ, लेकिन शिव पुण्यतिथि समारोह का आयोजन तो पहले से ही हो ही रहा था। वो तो कार्यक्रम आज तक चल ही रहा है। 1674 में 1674 में शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ था, तो 1974 में उसको 300 साल हो गए। तो 300वीं साल सालगिरह के लिए राज्याभिषेक के हमने एक छोटी सी पुस्तिका बनाई और रायगढ़ किले की सब जानकारी उसमें दे दी हमने और महाराष्ट्र के हर एक गांव में वो पहुंचाई, ताकि लोगों को पता चला शिवाजी महाराज और रायगढ़ किले के बारे में। फिर 1680 में शिवाजी महाराज का निधन हुआ था, 1980 में 300 साल हो रहे थे। हमने उस समय की जो पंतप्रधान थी, जो नई नई चुनकर आई थी, स्वर्गीय इंदिरा जी, उनको रायगढ़ किले पर शिव पुण्यतिथि समारोह के विशेष अतिथि के रूप में, प्रमुख अतिथि के रूप में बुलाया था। उस समय इतने रास्ते और सुविधा, मतलब रास्ते सुविधा नहीं थी, फिर भी लगभग चालीस हज़ार लोग रायगढ़ किले पर लगभग 1400 सीढ़ियाँ पार करते हुए आए थे। और उस समय हमने इंदिरा जी को, स्वर्गीय इंदिरा जी को कहा कि ये सभी अवस्था किले की इतनी खराब है, इसके लिए कुछ होना चाहिए काम। और जो सिंहासन का स्थान है, समाधि का जीर्णोद्धार तो हमने 1925 में किया था, लेकिन सिंहासन का स्थान वैसा ही खाली पड़ा था, उस पर कुछ अच्छा छत्र बिठाना चाहिए। उन्होंने दूसरे साल, मतलब 1981 में ज्ञानी जैल सिंह, जो उस समय गृह मंत्री थे, उनको इसी कार्यक्रम के लिए भेजा। उनको उन्होंने कुछ निर्देश दिए। ज्ञानी जैल सिंह ने भी महाराष्ट्र शासन को कुछ निर्देश दिए और वो सिंहासन का जो चौथरा चबूतरा था उस पर एक छत्र बनाना, इस तरीके का निर्देश उन्होंने दिया। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक समिति का गठन किया और वो समिति ने एक आर्किटेक्टर आर्किटेक्ट थे, उनकी नियुक्ति की। उन्होंने एक बहुत अच्छी तरीके से डिज़ाइन बनाकर सिंहासन पर एक छत्र बिठाया, जो 1985 में जिसका उद्घाटन हुआ, जिसके लिए फिर से मतलब मतलब दोबारा ज्ञानी जैल सिंह आए थे।
वाह।
तो उन्हीं के निर्देश से पहले छत्र का निर्माण महाराष्ट्र शासन ने शुरू किया। जब वो पूरा हो गया तो उसका उद्घाटन करने के लिए भी ज्ञानी जैल सिंह आ गए थे। तो ये सब जो है इसका फॉलोअप हमने किया था कि ये होना चाहिए किले पर। फिर अगले साल महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री थे स्वर्गीय शंकरराव चौहान, उनको हमने किले पर विशेष अतिथि के रूप में पुण्यतिथि समारोह में बुलाया था। उन्हें भी हमने यही बातें कही कि किले के बारे में और कुछ अच्छा होना चाहिए। उन्होंने हमें कहा कि आप एक अच्छी तरीके से, जिसे डीपीआर कहते हैं, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप बना के दे दो और आपकी संस्था ही ये काम कर सकती है। तो हमने कुछ हिस्टोरियंस, कुछ आर्किटेक्ट, कुछ इंजीनियर्स, फिर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के ऑफिसर्स और कुछ सोशल वर्कर्स, ऐसे सब लोगों की एक समिति का गठन किया। लगभग दो एक डेढ़ साल तक ये काम चलता रहा। बहुत सारी विजिट्स किले पर ये समिति ने की और एक जॉइंट रिपोर्ट बनाया जो गवर्नमेंट को दिया, महाराष्ट्र गवर्नमेंट को। उसमें से कुछ काम गवर्नमेंट ने किए। एक टिपिकल इशू ये था कि रायगढ़ किला जो है वो सेंट्रल आर्कियोलॉजी में, मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास है, इसलिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट के पास कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती है वहाँ ने, बिल्कुल।
इंडिया के पास है। हाँ। वहाँ निर्माण कार्य को लेकर। जी।
लेकिन ये जो रिपोर्ट हमने बनवाई वो गवर्नमेंट को दे दी। गवर्नमेंट ने जो स्टेट गवर्नमेंट ने जितने काम कर सकते थे उतने काम किए। उसी प्रोजेक्ट रिपोर्ट में हमने दिया था कि बच्चे लोगों को, बूढ़े लोगों को, सब लोगों को आने के लिए सुविधा हो, इसलिए इस किले पर आप रोपवे का निर्माण कर सकते हो। वो रिपोर्ट जो था उसका रोपवे का सैंक्शन महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने किया, लेकिन किला तो है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास, तो इनकी भी परमिशन दिल्ली में लेनी पड़ी और स्टेट गवर्नमेंट की परमिशन मिल गई। अलग-अलग 27 डिपार्टमेंट्स थे जिनकी परमिशन लेना आवश्यक था, जो हमने लिया। और फिर रोपवे का जो गठन है वो हमने 1990 में शुरू किया काम। 1996 में वो काम पूरा हुआ। बहुत सारी अड़चनें उसमें भी थी, लेकिन हमने पूरा किया इंस्टॉलेशन। 1996 में जब ये रोपवे बन गया, उस समय एक साल में किले पर सीढ़ियों से चढ़कर आने वाले लोगों की, या शिवाजी महाराज के, जैसे यहाँ पे शिव भक्त रहता है तो महाराष्ट्र में शिव भक्त मतलब शिवाजी महाराज के भक्त, तो शिवाजी महाराज के ये जो सब भक्त लोग हैं, तो दस हज़ार आ रहे थे।
शिवाजी जी जी।
मतलब स्कूल की जो ट्रिप रहती है वो भी सब उसी में पकड़ लेते हैं। ये सब मिलके दस हज़ार लोग ट्रेकर्स। अभी हम 2024 साल में हैं तो 2023 का आंकड़ा सात लाख लोगों का है।
वाह।
तो हम एक साल में दस हज़ार लोगों से लेकर ये रोप सात लाख तक पहुँच गए।
सात लाख तक पहुँच गए आप।
रोपवे की जो क्षमता थी वो भी पहले एक सात आठ ही लोग ऊपर जाते थे, फिर हमने थोड़ी सी क्षमता बढ़ाई, बारह लोग जाने लगे, फिर और बढ़ाई, अठारह लोग जाने लगे, अभी चौबीस लोग एक साथ जा रहे हैं। तो इसी के कारण रायगढ़ किले की तरफ हमने लोगों का ध्यान खींच लिया, गवर्नमेंट मशीनरी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे का भी ध्यान खींच लिया और उसके कारण किले पर आने जाने का लोगों का प्रमाण जो है वो नंबर वो है वो बहुत सारा बढ़ गया। 2012 में हमने और एक रिपोर्ट बनाया, क्योंकि 25 साल हुए थे और कुछ नई चीज़ें भी आ गई थी। तो हमने नए तरीके से एक और एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाया, वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट को दिया। दो साल उस पर कुछ एक्शन नहीं हुई, लेकिन 2014 में जब माननीय देवेंद्र जी फडणवीस महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बन गए, उसके बाद हमने 2015 में शिव पुण्यतिथि कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि के रूप में उनको बुलाया था।
मुख्यमंत्री बने। जी।
उन्हें हमने यही रिपोर्ट रायगढ़ के शिवाजी महाराज के सिंहासन के सामने सौंप दिया। उन्होंने वहीं पर देखा और अपने भाषण में उन्होंने कहा कि इस पर मैं कुछ एक्शन ज़रूर ले लूँगा। अगले साल 2016 में देवेंद्र जी रायगढ़ किले पर एक राज्याभिषेक का भी समारोह होता है। मैं जो बोल रहा हूँ शिवाजी महाराज की पुण्यतिथि का, लेकिन राज्याभिषेक समारोह के लिए भी आए थे। वहाँ उन्होंने एक अनाउंसमेंट की और उसमें उन्होंने कहा कि रायगढ़ किला और आसपास के लगभग 21 छोटे छोटे जो गांव है, ये सब का मिलके हमने एक डीपीआर बनाया है और इसके लिए मैं अभी यहीं पर किले पर आपके सामने अनाउंसमेंट करता हूँ कि मैंने 603 करोड़ उसके लिए सैंक्शन किए हैं।
बहुत सुंदर।
इसलिए रायगढ़ किले पर 603 करोड़ सैंक्शन हो गए और किले का बहुत सारा काम आजकल चल रहा है। पिछले चार पाँच सात साल में रायगढ़ किले के बहुत सारी वास्तु जो है उनका जीर्णोद्धार का काम चल रहा है, सीढ़ियों का काम हो रहा है, सीढ़ियों की हाइट कम करने का काम हुआ है, तो सीढ़ियाँ थोड़ी बढ़ गई, नंबर बढ़ गया लेकिन हाइट कम हो गई उनकी, उसके कारण चढ़ने के लिए आसानी हो गई।
जीर्णोद्धार हो रहा है। जी। लोग सुगमता से पहुंच जाएं।
आसपास के गांव में बिजली, सड़क, ये सब की व्यवस्था हो गई और बहुत सारे लोगों को नए तरीके से रोजगार उसमें मिल रहा है।
जी।
किले के तले में गवर्नमेंट ने 88 एकर्स की लैंड एक्वायर की है, जिसमें एक शिव सृष्टि का निर्माण नए तरीके से होने जा रहा है। साउंड एंड लाइट शो किले पर शुरू होने जा रहा है। वहाँ पर पानी की व्यवस्था और बिजली की व्यवस्था, प्रवासी लोगों के लिए जो सुविधा लगती है बेसिक, वो सब व्यवस्था, इस तरीके से बहुत सारे अच्छे तरीके से फलक लगाना वहाँ पर, ऐसे बहुत सारे काम हो रहे हैं लगभग 603 करोड़ के। तो उसके लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक रायगढ़ डेवलपमेंट अथॉरिटी का निर्माण किया है, जिसका मैं भी एक सदस्य हूँ और मेरे साथ हमारे श्री शिवाजी रायगढ़ स्मारक मंडल के अध्यक्ष श्री रघुजी राजे आंग्रे, जो मराठा नौसेना के प्रमुख थे, सरखेल कान्होजी आंग्रे, उनके वंशज है।
जी। वाह।
और ऐसे ही एक और मराठा सरदार थे बलकवड़े करके, उनके भी वंशज पांडुरंग जी बलकवड़े, जो हिस्टोरियन भी बहुत अच्छे हैं। हम तीनों को गवर्नमेंट ने उस समिति में लिया है और हम तीनों उसी के कारण उस रायगढ़ डेवलपमेंट अथॉरिटी में भी काम कर रहे हैं।
तो सत्रहवीं शताब्दी में जो शिवाजी महाराज का किला जिस अवस्था में था, उन्नीसवीं शताब्दी में उसका स्वरूप आपने पूरा बदल दिया और जो लाखों पर्यटक वहाँ पहुँच रहे हैं आज, उससे प्रेरणा ले रहे हैं। शिवाजी महाराज की स्मृति में क्या-क्या चीज़ें वहाँ हैं जो लोग देखते हैं?
शिवाजी महाराज का जो सिंहासन था वो स्थान है। उनकी जो राज्यसभा या जिसे हम दरबार हॉल कहते हैं वो वहाँ पर है।
जी।
उनका जो निवास स्थान रहता है जिसे हम पैलेस कह सकते हैं तो या राजवाड़ा भी उनका कह सकते हैं, वो यहाँ पर है।
जी जी।
उनकी जो रानियाँ रहती थी उनके निवास स्थान के भी महल वहाँ पर है।
जी।
कुछ अच्छे मीनार्स, मीनार जो है वो भी वहाँ पर है। एक पूरी तरीके से जिसे हम बाजार पेठ कह सकते हैं, दुकान और ये सब मकान आगे और पीछे इस तरीके से रहता है।
जी।
तो या ऐसे भी बहुत सारी निर्माण वहाँ पर ऑलरेडी शिवाजी महाराज ने जो किया था वो आज भी देखने के लिए मिलते हैं। एक जगदीश्वर मतलब भगवान शंकर जी का ही मंदिर वहाँ पर है। शिवाजी महाराज की समाधि जो है वो स्थान वहाँ पर है। लगभग 300 ऐसी वास्तु है जिनके प्लिंथ्स या कुछ खड़ी दीवारें या गिरी हुई दीवारें भी कह सकते हैं आप, ऐसे वहाँ पर वहाँ पर स्पष्ट रूप से दिखते हैं आजकल। ये सब रायगढ़ किले पर है। एक साथ मतलब एक मई और जून के महीने में जब बारिश अभी शुरू नहीं हुआ है उस समय भी अगर पचास हज़ार लोग भी किले पर आ, आए तो भी पानी की व्यवस्था किले पर है।
बहुत सुंदर।
इतनी सारी चीज़ें शिवाजी महाराज ने अपने काल में ही निर्माण करके रखी हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। अलग एक देवी का मंदिर भी है, शंकर जी का भी मंदिर है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें किले पर आज भी देखने के लिए मिलती है।
सुधीर जी, रायगढ़ स्मारक मंडल जो है वो शिवाजी की स्मृतियों को तो ज़िंदा रखे हुए ही है, इसके साथ ही शिवाजी महाराज के साहित्य, उनकी सैन्य क्षमता, उनकी प्रशासन की नीतियों को लेकर भी आप बहुत बड़ा कार्य कर रहे हैं। अभी आपने दिल्ली में उनको लेकर आठ किताबों का विमोचन किया, तो उसका उद्देश्य क्या है?
शिवाजी महाराज के बारे में महाराष्ट्र में बहुत सारे लोगों को पता है, लेकिन महाराष्ट्र के बाहर कुछ बेसिक चीज़ें ही सब लोगों को पता है। जैसे कि बहुत सारे लोगों को इतना पता है कि उन्होंने अफजल खान जो आया था उनको मारने के लिए, तो उसका वध उन्होंने किया। शाइस्ते खान जो था उनकी हाथ की उंगलियां उन्होंने काटी, हाल ही हालांकि वो उसको मारने के लिए ही गए थे, लेकिन हाथ की उंगली पर वो बच गया। या उन्होंने वो पन्हाला किला था उसमें वो अटक गए थे, वहाँ से छुटकारा उन्होंने पाया। आगरा में गए थे तो आगरा में उन्होंने अपने स्वाभिमान का दर्शन दिखाया, औरंगजेब के सामने बिल्कुल झुके नहीं, हाँ, और उसने कैद कर लिया तो उससे भी बाहर आ गए और उन्होंने अपना राज्याभिषेक किया है।
ठीक। और सुरक्षित बाहर आ गए।
इतनी बात ही सब लोगों को पता है।
इससे भी ज़्यादा बहुत कुछ काम उन्होंने किया है। जैसे कि उनका जो किलों का प्रशासन था वो किस तरीके से वो करते थे, अपना अपनी घुड़सवार जो सेना है उसका निर्माण उन्होंने कैसे किया था, जिन लोगों के पास खुद का घोड़ा नहीं है उनको उन्होंने कैसे घुड़सवार बनाया, फिर भी जिनके पास खुद का है उनको उनका सहयोग कैसे लिया, अपनी नौसेना का निर्माण उन्होंने कैसे किया। स्वराज्य पर जब आक्रमण होगा तो उससे संरक्षण करने के लिए उन्होंने क्या-क्या योजना बनाई। अगर मैं कल जिंदा नहीं रहूँगा, और उनको पता था कि औरंगजेब यहाँ पर आने वाला है आक्रमण करने के लिए, उस समय की जो व्यवस्था है वो सभी व्यवस्थाओं की रचना शिवाजी महाराज ने अपने होते हुए की थी। जैसे कि हर एक किले के नाम से उनका एक ओरिजिनल लेटर अवेलेबल है जिसमें हर एक किले का नाम लिखा है, उसके सामने उस किले को संरक्षित करने के लिए कितने पैसे की ज़रूरत है, वो पैसों का उनका जो चलन था उस समय करेंसी तो जो थी वो होन ऐसा था, तो इतने होन, पाँच हज़ार होन पहले किले के लिए, दूसरा अगर कोई बड़ा किला है तो उसके लिए पच्चीस हज़ार होन, तीसरा अगर थोड़ा मीडियम साइज का है उसके लिए दस हज़ार होन, इस तरीके से जिसे हम रिजर्व फंड कहते हैं वो रखा था। उन्होंने मुगलों के साथ लड़ाई करने के लिए अलग से पैसे रखे हुए थे रिजर्व करके, उसका ओरिजिनल लेटर आज अवेलेबल है। बहुत सारे मंदिरों का उन्होंने जीर्णोद्धार भी किया या निर्मित भी की। अनेक साधु संत जो थे उनको कई सारे इनाम या जिसे उनका जो मठ आश्रम रहता है उसे चलाने के लिए जो आश्रय दिया, उनको पैसे की ज़रूरत है वो पैसे की व्यवस्था हर साल के लिए उन्होंने की।
आश्रय दिया उनको,
ऐसे बहुत सारे है, जैसे कि नेतोजी पालकर जो उनके सेनापति थे, जो औरंगजेब ने उनको पकड़ लिया, उनको ज़बरदस्ती उनको मुसलमान बनाया, नौ साल के लिए उनको अटक पेशावर के दूर वहाँ तक भेजा था उसने, लेकिन नौ साल के बाद संधि जब उनको मिल गई, उनको मौका मिल गया, वो यहाँ पे आए और औरंगजेब से छुटकारा पाकर दक्षिण में आ गए, शिवाजी महाराज के पास आ गए। तो शिवाजी महाराज ने उस समय की जो प्रथा थी कि एक बार हिंदू धर्म से कोई बाहर गया तो फिर से हिंदू नहीं बन सकता, इस प्रथा परंपरा को खत्म किया और नेतोजी पालकर को परावर्तन करके शुद्ध करके फिर से हिंदू धर्म में लिया।
खत्म किया, हिंदू धर्म में लेके आए। जी।
तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो शिवाजी महाराज की क्रांतिकारी सिद्ध हुई, ये सब का वर्णन हमने इन पुस्तकों में दिया है।
इन इन आठ पुस्तकों में आपने शिवाजी महाराज की एक एक गतिविधि का वर्णन किया है ताकि पूरे देश के बच्चे, आने वाली पीढ़ी उसको पढ़े और प्रेरणा ले।
ये सब और बहुत सारी बातें हैं। तो हमने क्या किया, ये शिवाजी महाराज की जो जीवनी है उस पर एक पहला किताब लिखा है जो मूल मराठी में है, छत्रपति शिवाजी महाराज और उसको जिन्होंने लेखन किया है वो है डॉक्टर केदार फाल्के, जिन्होंने administrative system of Chhatrapati Shivaji यह विषय लेकर पीएचडी की है। Economy of the Maratha kingdom इस विषय पर उनकी पोस्ट डॉक्टरेट भी है और पहले ही बहुत सारे ग्रंथों का उन्होंने निर्माण किया है, लेखन किया है। उन्होंने ये पहला किताब लिखा छत्रपति शिवाजी महाराज, जो मैंने अभी बहुत सारी बातें कही उसी पर आधारित वो पुस्तक है। इसके बाद हमने एक दूसरे पुस्तक का निर्माण किया जिसका नाम है स्वराज संरक्षण का संघर्ष। यह मैं हिंदी नाम बोल रहा हूँ, मूलतः वो मराठी है।
जी जी जी।
ये अनुवाद किया है, उसका नाम है स्वराज संरक्षण का संघर्ष। जैसे कि 1680 में शिवाजी महाराज का निधन हुआ, उसके बाद औरंगजेब ये स्वराज को उस पर कब्जा जमाने के लिए महाराष्ट्र में आ गया। 1680 में निधन हुआ तो वो 1682 में महाराष्ट्र पहुंच गया। तब से लेकर 1707 तक मराठों का उसके साथ संघर्ष हुआ। इस संघर्ष पर आधारित ये दूसरा पुस्तक है, जिसमें शिवाजी महाराज के बाद छत्रपति संभाजी महाराज, छत्रपति राजाराम महाराज, महारानी वीरांगनी वीरांगना तारा रानी या संताजी घोरपड़े, धनाजी जाधवराव जैसे योद्धा थे, सेनापति थे, इनका औरंगजेब के साथ कैसे संघर्ष हुआ, इस पर आधारित ये दूसरा किताब है जो हिंदी में आया है, स्वराज संरक्षण का संघर्ष। और तीसरा जो है वो अठारहवीं शताब्दी पर है। जैसे कि औरंगजेब का निधन हुआ तो उसके बाद छत्रपति शाहू जो है वो गद्दी पर आ गए। उनके नेतृत्व में बालाजी विश्वनाथ होंगे या बाजीराव प्रथम होंगे या उनके बेटे नाना साहेब पेशवे होंगे। ये नाना साहेब पेशवे के कार्यकाल में ही अटक से कटक तक का साम्राज्य बन गया। उसके बाद माधवराव पेशवे थे या सिंधिया इसे उत्तर भारत में कहते हैं, महाराष्ट्र में उन्हें हम शिंदे कहते हैं। ओरिजिनल नेम तो शिंदे है, बाद में वो सिंधिया हो गए।
सिंधिया हो गए। जी।
तो शिंदे है, होलकर है, गायकवाड़ है, पवार है, नागपुर के भोसले हैं, ऐसे कई सारे सरदार उनके कर्तृत्व पराक्रम के कारण एक विशाल साम्राज्य खड़ा हो गया।
भोसले हैं।
उसके बाद नाना फडनीस जैसे एक मुत्सद्दी थे, उन्होंने इस कामकाज को किस तरीके से संभाला, ये सब का वर्णन, पानीपत का युद्ध, उसके पूर्व की स्थिति क्या थी, कौन सी स्थिति में मराठों को पानीपत के युद्ध के लिए आना पड़ा, देश की संरक्षण के लिए उन्होंने क्या किया, युद्ध में मराठे ज़रूर पराभूत हो गए लेकिन अपने अपना जो ध्येय था वो उन्होंने प्राप्त किया, क्योंकि उसके बाद एक बार भी अब्दाली दिल्ली तक फिर से नहीं आया। ये पानीपत के युद्ध में जो थोड़ा सा सेटबैक मिला था उसके कारण मराठों को थोड़ा पीछे हटना पड़ा, लेकिन फिर से उन्होंने अपना सैन्य जमाया और 10 साल के अंदर दिल्ली पर फिर से कब्जा किया 1771 में। उसके बाद 23 साल तक महाजी शिंदे दिल्ली का कारोबार संभाल रहे थे। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन इस राज्य में भी कुछ ऐसी घटना घटी या आपस में ऐसा संघर्ष शुरू हुआ मराठों में भी, इसका वर्णन भी हमने पुस्तक में दिया है, क्योंकि सत्य इतिहास सबके सामने आने, आना चाहिए कि इस राज्य में, इस साम्राज्य में भी अनेक त्रुटियाँ निर्माण हुई, जिसके, जिसका फ़ायदा, जिसका लाभ जो है वो अंग्रेज़ों ने लिया और अपना स्वामित्व उन्होंने इस देश पर जमा लिया। फिर भी इस राज्य की जो उपलब्धियाँ हैं वो आज हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। हिंदू संस्कृति का संरक्षण करने का, बचाने का काम, नए मंदिरों का निर्माण करने का काम, इसमें सबसे ज़्यादा तो योगदान सबको पता है। और इस साल उनकी तीन सौवीं जयंती भी चल रही है, पुण्यश्लोक अहिल्या देवी जी की। तो उन्होंने बहुत सारे मंदिरों का घाट और इस सब का निर्माण किया। तो इस मराठा साम्राज्य के कारण, और वो हिंदू लोक कल्याणकारी राज्य था, हिंदू राजाओं का राज्य था, इसलिए मुस्लिम शासकों के तरह उसकी नीतियाँ नहीं थी और इसी के कारण हमारी संस्कृति को बचाने में हम कामयाब हो गए। पूरे दुनिया में एक भी देश अपनी जो मूल संस्कृति है उसका संरक्षण करने में कामयाब नहीं हुआ है, लेकिन 700-800 साल के गुलामी के बाद भी हिंदुस्तान में अगर हमारी संस्कृति को हम बचा सके तो उसका कारण ये शिवाजी महाराज का स्वराज्य और वे स्वराज्य से बाद में बना हुआ साम्राज्य है। ये सभी का वर्णन ये तीसरे किताब में है। तो इस तरीके से ये जो मूल मराठी है तो इसका अंग्रेज़ी में भी हमने अनुवाद किया है। पहले का नाम तो शिवाजी महाराज ही है, छत्रपति शिवाजी नाम है अंग्रेज़ी में। दूसरे का नाम है the fight for freedom of Swaraj और तीसरे का जो नाम है वो Maratha empire Hindavi Swarajya during the eighteen century. तो तीन हिंदी और तीन अंग्रेज़ी बन गए। महाराष्ट्र के एक बहुत बड़े इतिहासविद गजानन भास्कर मेहेंदले हैं, उन्होंने अगर छत्रपति शिवाजी महाराज न होते तो इस विषय पर एक मूल मराठी पुस्तक लिखा है, उसका हमने हिंदी अनुवाद किया था और छत्रपति शिवाजी महाराज न होते तो इस तरीके का हिंदी अनुवाद है और उसी का अंग्रेज़ी अनुवाद भी हमने विमोचन किया है। तो आठ पुस्तक जो है उनका विमोचन दिल्ली में फिलहाल हमने किया। इसी विषय पर ये सभी कार्यक्रम दिल्ली में अभी इकतीस जुलाई को हो गया।
ये चार आठ किताबों का जो विमोचन दिल्ली में बहुत भव्य तरीके से हुआ, उसको लेके आगामी क्या योजनाएँ सुधीर जी आपकी हैं, उन किताबों को लेकर अब क्या-क्या विचार आगे आपका हैं?
जैसे मैंने पहले कहा कि महाराष्ट्र के बाहर ये ज़्यादा इतिहास मालूम नहीं है सब लोगों को, उनको इसकी जानकारी देने के लिए बेसिकली हमने ये पुस्तकों का निर्माण किया है।
निर्माण किया।
महाराष्ट्र में हमने इस विषय पर लेकर कुछ प्रतियोगिता शुरू की है।
बच्चों के बीच में?
बच्चों के बीच में।
जी।
और विद्यालय में और महाविद्यालयों में हमने एक प्रतियोगिता शुरू की है
दो चरणों में, एक स्कूल कॉलेजों में और एक महाविद्यालय में।
महाविद्यालय में।
जी।
तो जो स्कूल में होती है उसमें हमने तीन गट बनाए हैं और जो पहली पुस्तक है जैसे कि जो शिवाजी महाराज पर है वो सातवीं कक्षा के लिए होती है। दूसरा जो है स्वराज संरक्षण का संघर्ष, वो आठवीं कक्षा के लिए होता है। और तीसरा जो है अठारहवीं शताब्दी का हिंदवी साम्राज्य, वो नौवीं और दसवीं के लिए कॉमन रहता है, क्योंकि दसवीं के स्टूडेंट्स ज़्यादा पार्टिसिपेट करते नहीं, तो नौवीं और दसवीं के लिए हमने कॉमन रखा है। लेकिन यही तीनों किताबों पर हम कॉलेज में भी परीक्षा कंडक्ट करते हैं, स्पर्धा कंडक्ट करते हैं। ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए पहले ही रहती है फिर से पुस्तिका, ग्रेजुएशन के लिए दूसरी रहती है और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए तीसरी रहती है। लेकिन लेवल ऑफ क्वेश्चंस जिसे हम कहते हैं वो थोड़ी सी हार्ड रहती है, क्योंकि सातवीं कक्षा का लिए, कक्षा के लिए जो पुस्तक है वही अगर ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए रहेगा तो इसमें लेवल का डिफरेंस है।
वो हार्ड रहता है जी। हाँ।
तो इसलिए हमने क्या किया है, सातवीं कक्षा की जो क्वेश्चन पेपर रहेगा उससे ग्यारहवीं वाले का थोड़ा सा हार्ड रहता है।
जी। जी।
जैसे कि आठवीं वाले का रहेगा वो ग्रेजुएशन के लिए रहता तो ग्रेजुएशन के लिए थोड़ा हार्ड रहता है, और नौवीं दसवीं वाले का रहता है और पोस्ट ग्रेजुएशन का, इसमें भी हम डिफरेंस करते हैं। तो ये सौ मार्क की एग्ज़ाम रहती है, एक घंटे की रहती है। नॉर्मली इसे हम फरवरी के दूसरे शनिवार इसको हम सुबह ग्यारह से बारह के बीच में कंडक्ट करते हैं। सौ मार्क्स की रहती है तो पचास एम सी क्यू आपको एक घंटे में सॉल्व करने होते हैं, जिसका हम रिज़ल्ट जो है वो लगभग पंद्रह मार्च हमारी वेबसाइट पर आ जाता है। जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको सबको तो पार्टिसिपेशन का तो सर्टिफिकेट हम देते हैं। जो तहसील लेवल पर पहले आते हैं उनको तो एक अलग सा कोई कैश प्राइस भी हम देते हैं। लेकिन इसकी खासियत ये है, ये पहले राउंड में ये जो तहसील लेवल पर पहले आते हैं उन सभी बच्चों को हम दूसरी और तीसरी राउंड के लिए किले रायगढ़ पर बुलाते हैं और शिवाजी महाराज के सिंहासन के सामने दूसरी और तीसरी राउंड होती है। इस राउंड में आने के लिए बच्चों को to and fro travelling allowance हम देते हैं, क्योंकि उसका सिलेक्शन हुआ रायगढ़ किले पर अगले राउंड के लिए तो फिर आएगा कैसे वो।
बहुत सुंदर। जी।
उसके साथ आने के लिए हमारे कुछ कार्यकर्ता, उनका भी ट्रैवलिंग अलाउंस हम देते हैं। अगर लड़कियां उनका सिलेक्शन होता है तो कभी-कभी उनके साथ आने के लिए, ट्रैवल में आने के लिए कुछ लेडीज़ अध्यापिका रहती है।
जो अध्यापिकाएँ जो होती है जी।
अगर वो तैयार नहीं है, क्योंकि उनको भी खुद का एक कुछ टाइम टेबल रहता है, इतना दूर दो तीन दिन जान, जाने के लिए शायद वो समय नहीं निकाल पाई, तो किसी लड़की की माँ को हम उसमें ट्रैवलिंग अलाउंस देकर बुलाते हैं कि वो अगर उसके साथ आएगी तो प्रवास करना, ट्रैवल करना थोड़ा सा आसान हो जाता है।
हाँ। बहुत सुंदर।
तो ऐसे ग्रुप बनाकर हम हर एक ज़िले के वहाँ के हमारे कार्यकर्ता या जैसे कि मैंने कुछ कहा कि किसी की माँ, इनको बुलाकर रायगढ़ किले पर दूसरी राउंड होती है जो डिस्क्रिप्टिव रहती है, उसमें से कुछ बच्चों को सिलेक्ट करके थर्ड राउंड में हम ले उनको उनकी एग्ज़ाम लेते हैं। थर्ड राउंड क्वेश्चन आंसर की रहती है। इसके बाद ऑफ कोर्स किले पर शिवाजी महाराज के सिंहासन के सामने हम उनको सम्मानित करते हैं। उनकी अलग सी ट्रॉफी या प्राइजेस जो भी है वो वहाँ पर उनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो हमारा हेतु है कि महाराष्ट्र के बाहर ये जो पुस्तिका अभी हमने हिंदी और अंग्रेज़ी में विमोचन किया है, उसके साथ उसका स्टडी करके महाराष्ट्र के बाहर के जो बच्चे हैं वो इस प्रतियोगिता में अपना हिस्सा ले।
हिस्सा लें।
और एक कहने की बात है कि हम इन पुस्तकों का अलग अलग बीस भाषाओं में अभी अनुवाद करने जा रहे हैं।
बहुत सुंदर।
जैसे कि हिंदी अंग्रेज़ी तो अभी प्रकाश विमोचन हो गया, बंगाली का लगभग तीसरे पुस्तक का काम पूरा हुआ है, गुजराती में पहले दो पुस्तकों का पूरा हुआ है, कन्नड़ी में पहले का पूरा हुआ है, तमिल में पहले का पूरा हुआ है। इस तरीके का अभी काम चल रहा है। शायद अगले डेढ़ से दो साल के अंदर हम ये पूरी मराठा हिस्ट्री अलग अलग बीस भाषाओं में ट्रांसलेशन करेंगे, ताकि महाराष्ट्र के बाहर जहाँ जहाँ पर ये मराठा साम्राज्य ने काम किया और हिंदू संस्कृति का रक्षण किया, उसकी जानकारी अलग अलग भाषाओं में उन बच्चों को भी और सामान्य नागरिकों को भी समझ जाए। और ये मराठा साम्राज्य का इतिहास जिसको अंग्रेज़ों ने दबाया, अंग्रेज़ों ने मराठा साम्राज्य का इतिहास नए तरीके से लेखन किया और जो मूल इतिहास था उसको दबाया, वो फिर से उजागर हो, इसलिए हमारी कोशिश चल रही है।
सुधीर जी का कहना है कि ये जो आठ पुस्तकें हैं ये देश की प्रमुख बीस भाषाओं में अनुवादित हो रही हैं और अब इन पुस्तकों पर आधारित जो प्रतियोगिता है वो महाराष्ट्र से निकल के देश के सभी हिस्सों में जाएगी और वहाँ छात्रों को रायगढ़ बुलाया जाएगा। उस परीक्षा को पास करने के बाद उसके जितने भी चरण हैं वो रायगढ़ किले में संपन्न होंगे, ऐसा कहना सुधीर जी का है।
बिल्कुल।
तो सुधीर जी, पुस्तकों पर चर्चा हो गई, रायगढ़ किले के बारे में चर्चा हो गई। एक छोटी सी बात और है जिसे विस्तार से आप बता सकते हैं कि शिवाजी महाराज ने कभी भी मराठा गौरव की बात नहीं की, उन्होंने हमेशा हिंदवी स्वराज की बात की, हिंदू गौरव की बात की। इसके पीछे उनकी क्या धारणा और क्या सोच थी?
सबसे पहले ये बात समझनी चाहिए कि शिवाजी महाराज की जो स्वराज्य की कल्पना है, ये किसी एक प्रदेश तक सीमित नहीं है।
वो पूरे राष्ट्र के लिए उनकी संकल्पना है। इसलिए उनका नेतृत्व भी कोई प्रादेशिक नेतृत्व नहीं है, वो राष्ट्रीय नेतृत्व है। शिवाजी महाराज दिल्ली जीतना चाहते थे, इसके रेफरेंस मिलते हैं। जैसे कि मिर्ज़ा राजा जो आया था, जिसके कारण शिवाजी महाराज जिसके सामने परास्त हो गए और उनको औरंगज़ेब को मिलने के लिए आगरा आना पड़ा। उस मिर्ज़ा राजा का जो कवि है उसके दरबार का, उसका नाम है रत्नाकर पंडित। उसने लिखा है कि मिर्ज़ा राजा जयसिंह ने किसे परास्त किया है? दिल्ली जीतने की मनीषा जिसके पास है, उस शिवाजी महाराज को मिर्ज़ा राजा ने परास्त किया है। तो ये मिर्ज़ा राजा का कवि ही लिखता है। एबे कैरे नामक एक फॉरेनर था, वो भारत में बहुत साल तक रुका था। उसने भी लिखा है कि सिंधु नदी से लेकर गंगा नदी या सिंधु नदी तक का प्रदेश जीतने की इच्छा शिवाजी महाराज के मन में है। गेरोल्ड ऑन्जियर करके एक ब्रिटिश था, उसने भी लिखा है कि बीजापुर का जो बादशाह है उसको परास्त करने के बाद दिल्ली जाकर औरंगज़ेब को कैद करने की मनीषा, इच्छा शिवाजी महाराज के मन में है। ये सब बातें हम नहीं लिख रहे, ये फॉरेनर्स लिख रहे हैं या मिर्ज़ा राजा का कवि लिख रहा है। तो इससे पता चलता है कि शिवाजी महाराज के मन में पहले से था कि ये दिल्ली में राज करने वाले जो मुगल है उनको यहाँ से हटाना है। एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए कि मुगलों ने कभी भी खुद को भारतीय नहीं कहा, वो हमेशा खुद को तुर्क ही कहते थे। वो भारत के हैं हम ऐसा कभी भी नहीं कहते थे। इसीलिए शिवाजी महाराज के मन में ये था कि इनको हटाना है क्योंकि ये फॉरेनर्स हैं, ये बाहर के लोग हैं, इनको हटाकर अपना राज्य वहाँ पर स्थापन करना है। तो दिल्ली किस लिए जीतनी है? दिल्ली पर आक्रमण जो बाहर के लोगों ने किया है उनको हटाकर देश के बाहर निकालने के लिए हमको आक्रमण करना है और दिल्ली जीतना है। लेकिन दिल्ली जीतना किसके लिए है? तो लोक कल्याण का जो राज्य है वो चलाने के लिए, उस तरीके से प्रशासन चलाने के लिए हमें दिल्ली जीतना है। ये शिवाजी महाराज की जो मुद्रा है उनका, तो उनकी मुद्रा में यह स्पष्ट रूप से लिखा है कि ये लोक कल्याण के लिए राज्य हमें करना है। तो इसका वर्णन हमें बहुत सारी बार मिलता है। इसीलिए शिवाजी महाराज की ये जो संकल्पना है ये महाराष्ट्र तक सीमित नहीं है, ये अखिल भारतीय संकल्पना है। इस तरीके से इस इतिहास की जानकारी पूरे भारत में फैलनी चाहिए, लोगों को इसकी जानकारी मिलनी चाहिए। इसीलिए भी हमने ये प्रतियोगिता और ट्रांसलेशन का काम हाथ में लिया है।
आज की इस बातचीत में हमारे साथ थे श्री शिवाजी रायगड स्मारक मंडल के कार्यवाह माननीय सुधीर थोराट जी। सुधीर थोराट जी ने हमें बताया कि स्मारक मंडल ने जिन आठ किताबों का निर्माण किया है उनको कैसे सारे भारत में प्रसारित करना है और इन किताबों के माध्यम से देश भर के बच्चे, युवा और गृहिणियाँ श्री छत्रपति महाराज की नीतियों को, उनकी प्रशासनिक कुशलता को, उन्हीं उनकी सैन्य क्षमता को जानेंगे और लोग देखेंगे, समझेंगे, पढ़ेंगे कि कैसे हिंदवी स्वराज के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ने कार्य किया। कार्यक्रम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।